Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Windows 11 24H2 में एक लेटेस्ट Build आया हुआ है 26085 और इससे पहले एक मैंने वीडियो बनाई थी और उसमें 26080 के बारे में मैंने बताया था उसमें क्या लेटेस्ट फ़ीचर्स हैं। आ, तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे ये जो हमारा जो लेटेस्ट Build का update आया हुआ है 26085, इसमें क्या new update हैं और क्या new चेंजेस हैं, और इसमें हम ये भी देखेंगे कि इसमें क्या new बग बग के fixes भी क्या हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे new हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसी और भी वीडियोस मेरे चैनल पे आती रहती हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो आपका फर्स्ट फीचर है वो है हियरिंग एड्स पे, उसका new फीचर आया हुआ है। तो उसके लिए आप आ जाएंगे स्टार्ट पे और आपको आना है सेटिंग्स। यदि आप सेटिंग्स पे आएंगे तो आपको आ, आ, लेफ़्ट कॉर्नर पे एक एसेसिबिलिटी का ऑप्शन दिख जाता है। हम जैसे उस ऑप्शन पे आएंगे तो हमें यहाँ पे एक दिख जाता है हियरिंग एड्स का। जैसे इस पर हम क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे एक नया फीचर आ गया है। आप इसको अपने सिस्टम पे इसकी कॉम्पेबिलिटी को चेक कर सकते हैं, ये आप में कॉम्पेटेबल है या नहीं है। तो इसके लिए हम यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख जाता है complete guide to Bluetooth hearing aids. आप इस पर क्लिक करेंगे और आपके सामने एक ये पूरा आ, पूरी एक इसकी माइक्रोसॉफ्ट की ऑफिशियल वेबसाइट में आपको यहाँ पे सपोर्ट रिक्वायरमेंट्स भी दी हुई हैं। और यहाँ से अगर आपका ये वर्क नहीं कर रहा है तो आप ये ओपन ब्लूटूथ डिवाइस सेटिंग्स में आएंगे तो यहाँ से आपका ब्लूटूथ डिवाइस की सेटिंग आ जाए। इसमें इस लेटेस्ट Build में ब्लूटूथ के कुछ fixes थे जो भी इन, जो भी इस लेटेस्ट update में इन्होंने इसको भी फिक्स किया हुआ है। आ, उसके बाद में ये आपका फर्स्ट फीचर हो गया जो कि ये नया फीचर है हियरिंग एड्स का। आपको आए एसेसिबिलिटी पे और उसके बाद में आ जाएंगे आप हियरिंग एड्स पे। यहाँ से आप इसको अपने पीसी का सपोर्टमेंट आप यहाँ से चेक कर सकते हैं कि आपके पीसी में सपोर्टेड है या नहीं है। उसके बाद हम नेक्स्ट फीचर की बात करते हैं जो कि है सूडो के ऊपर। जैसे मैंने लास्ट टाइम पे आपको एक बताया था सूडो का इसमें एक new फीचर आया हुआ है। तो उस new फीचर को हम चेक करने के लिए आप आ जाएंगे सिस्टम पे। सबसे पहले आपको सिस्टम पे आना है और सिस्टम पे आने के बाद में आपको आ जाना है यहाँ पे सिस्टम फॉर डेवलपर्स। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा फॉर डेवलपर्स का। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक सूडो का ऑप्शन मिल जाता है, इनेबल सूडो। जैसा कि यहाँ पे दिया हुआ है enable the sudo command, running the sudo command could expose your device and personal data to security risk और हार्म योर डिवाइस। हम जैसे इसको ऑन करेंगे तो यहाँ पे कुछ कुछ परमिशंस आएंगी, आपको सिंपली यहाँ पे यस करके इस परमिशन को ओके करना है। आप अगर आप सूडो का यूज़ करते हैं तो आप इसको यूजली ईजिली यूज़ कर सकते हैं यहाँ से इनेबल करके। उसके बाद हम नेक्स्ट फीचर की इसमें बात करें तो नेक्स्ट फीचर हमें मिल जाता है इस पर नोट notepad के एक नया फीचर आया हुआ है। हम यहाँ पे जैसे ही टाइप करेंगे notepad आपको notepad यहाँ से ओपन करना है और notepad को ओपन करने के बाद में आपको ये राइट कॉर्नर के बिल्कुल टॉप में आपको एक सेटिंग्स का ऑप्शन दिख जाता है। जैसे ही आप सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक आपको यहाँ पे ऑप्शन है ओपनिंग फाइल्स। जैसे मैं इसको notepad को ओपन करूँगा या मुझे कुछ काम है, नोट टेक्स्ट लिखना है, तो आपका क्या होगा, लास्ट पेज ओपन होगा। जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे एक नया लिखा था ट्रेनिंग सर्कल करके, मैं इसको क्लोज़ करूँगा और जब मैं इसको नेक्स्ट टाइम ओपन करूँगा तो ये मेरा notepad में लास्ट टाइम से यही आएगा जो कि ये ट्रेनिंग सर्कल है। अगर इसमें जो अब new फीचर की बात करते हैं, new फीचर में आया, मैं यहाँ पे आऊँगा सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे आने के बाद में आपको आना है ओपनिंग फाइल्स पे। जैसे ही आप ओपनिंग फाइल्स पे आएंगे तो आपको एक यहाँ पे ऑप्शन दिख जाता है open in a new tab. जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा open in a new window. जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो अब देखिएगा अब क्या होगा। अब नेक्स्ट टाइम जैसे ही मैं इसको टाइप करूँगा यहाँ पे notepad, हाँ तो notepad में जब मैं इसको ओपन करूँगा तो देखेंगे आपका बिल्कुल ये new विंडो ऑन होगा। अगर इसे मैं अगेन सेटिंग पे जाऊँ और सेटिंग करने के बाद में अगर मैं इसे यहाँ पे कर दूँगा open in a new tab और यहाँ से मैं इसको यहाँ पे कर दूँगा open content from the previous version. जैसे ही इसको मैं करूँगा ना तो जैसे अब अब मैं इसको notepad अगेन से क्लोज़ करूँगा और यहाँ पे मैं इसको टाइप करूँगा notepad. जैसे आप इसको notepad को टैप करेंगे ना तो होने के बाद में आपका वही प्रीवियस वाला विंडो फिर से खुल जाएगा। तो इसमें एक ये बेस्ट और new फीचर आया हुआ है इसमें। उसके बाद अब हम इसमें बात करेंगे इसमें Bugs और fixes क्या क्या हैं। वन बाय वन हम इसमें देखेंगे Bugs और fixes. तो हमारा जो सबसे पहला Bugs था इसमें ये था कि इसमें क्या था कि शटडाउन और हाइबरनेट होने में बहुत ही प्रॉब्लम होती थी। हमारा सिस्टम शटडाउन, हम जब इस पर क्लिक करते हैं शटडाउन पे तो ये मीन्स काफ़ी देर तक आ, ये राउंड राउंड वेट का ऑप्शन आता था और बहुत देर तक ये वेटिंग ही होता था। शटडाउन होने में बहुत टाइम लेता था, अराउंड फोर मिनट फाइव मिनट ऐसे टाइम लेते थे। और हाइबरनेट, जैसे ही हम अपने सिस्टम को शिफ्ट दबा करके आप अपने सिस्टम को हाइबरनेट भी करते होंगे तो हाइबरनेट करने पे भी यहाँ पे मीन्स हाइबरनेट नहीं होता था। जब हम अगेन सिस्टम को ओपन करते थे तो हमारा system as a fresh restart restart हो करके और जैसे हम शट डाउन करते हैं एकदम फ्रेशली ऑन होता था सिस्टम। बट इस इस लेटेस्ट वाले update में हमारा बग फिक्स हो गया है। उसके बाद हम इसमें नया बग की देखेंगे तो फाइल एक्सप्लोरर में काफ़ी हमें प्रॉब्लम आ रही थी। फाइल एक्सप्लोरर ऑन करने में भी हमें काफ़ी इशू आ रहा था और ओपन करने के बाद में जैसे अभी मैं इसको ओपन करूँगा, ओपन करने के बाद में जैसे कि आप देख रहे हैं क्विक एक्सेस वाले इसमें मेन्यू आ जा रहे थे। अभी जैसे कि बग फिक्स होने के बाद में क्विक एक्सेस वाले मेन्यू आ रहे हैं, बट पहले इसमें क्या Bugs था कि ऑन करते ही इसमें आ, कुछ और ओपन, जैसे कि सी ड्राइव ओपन हो गया या दिस पीसी ओपन हो गया, ऐसे था। बट हम इसको क्लोज़ करेंगे, अब मैं इसको ओपन करूँगा तो डायरेक्टली आप इसके होम पेज पे ही आएंगे, रिडायरेक्ट होंगे।
एक, एक ही आपका बड़ा बग है फिक्स हुआ है। उसके बाद नया बग जो सूडो, सूडो का था, और सूडो में एक नई कमांड, एक कमांड थी sudo space P W S H. ये कमांड में एंटर करने पे ये हमारी कमांड काम नहीं कर रही थी, बट अब अगर आप लोग सूडो का यूज़ करते हैं तो ये कमांड आप में अब ईज़िली आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हम नए बग की, बग्स की बात करें तो विंडोज़ सिक्योरिटी से था। आ, जैसे कि यहाँ पे विंडोज़, जैसे ये विंडोज़ डिफेंडर आपका मैंने यहाँ पे लाया हुआ है, बट क्या था ये यहाँ से आपका ऑटोमेटिकली यहाँ से हाइड हो जा रहा था, यहाँ पे शो नहीं कर रहा था, और वहाँ से हमारा विंडोज़ सिक्योरिटी, जैसे हम सेटिंग्स में जाते हैं, सेटिंग्स में जाने के बाद में यहाँ से हम आते हैं विंडोज़, विंडोज़ update में हमारा सिक्योरिटी है, सॉरी प्राइवेसी सिक्योरिटी जैसे ही हम आएंगे तो आपका टॉप में बिल्कुल विंडोज़ सिक्योरिटी का ऑप्शन मिल जाता है आपको यहाँ पे। बट यहाँ पे ऑन करने पे हमारा ऑन तो हो जा रहा था, बट मिनिमाइज़ करने पे वो क्लोज़ हो रहा था और हमारे टास्क बार में भी शो नहीं हो रहा था। बट अब ऐसा कुछ नहीं है, अब इसको मैं इसको यहाँ पे ऑन करूँगा और ऑन करने पे अगर मैं इसे मिनिमाइज़ कर दूंगा तो हमारा टास्क बार पे भी आ जाएगा ईज़िली, और इसे क्लोज़ करने के बाद में आप यहाँ पे देखेंगे आपके टास्क बार पे भी ये आ सकता, आ जाएगा ईज़िली। देख सकते आप यहाँ पे देख रहे हैं, मैं इसको ऊपर भी यहाँ पे कर सकता हूँ और ये मेरा यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हो गया है पिन, तो मैं अभी इसे ऊपर करूँगा, देखिए यहाँ पे ईज़िली ये ऊपर आपका आ गया और मैं इसको यहाँ पे अगेन ही नीचे भी ला सकता हूँ। ये आपका बग था जो फिक्स हुआ है। फिर जो नेक्स्ट बग है वो था माउस कर्सर को। माउस कर्सर जैसे कि क्या था, अभी मैं अगर माउस कर्सर नहीं यूज़ कर रहा हूँ तो ऑटोमेटिकली या तो कभी ये राइट साइड में अपने आप मूव होगा या तो कभी-कभी ये अपना राइट साइड में मूव हो रहा था, बट ये नए बग में ये भी आपका फिक्स हो गया है। और उसके बाद हम नए फिक्स बात करें तो विंडोज़ update को लेकर के बहुत ही ज़्यादा इशू आ रहा था। एक आपका update फाइल थी क्यूमुलेटिव की, या, उसका नंबर था zero X eight double double zero seven double zero two, ये आपका था। और इसमें क्या था कि अब दिक्कत हमें आती है उसको इंस्टॉल करने में, जो कि बार बार फील्ड का एरर दे रहा था, बट अब ऐसा कुछ नहीं है, वो, वो भी बग आपका फाइनली फिक्स हो गया है इस लेटेस्ट वाले update में। और अगर आपको मेरी आ, आ, एक मैंने लास्ट वीडियो बनाई थी अभी कुछ आ, लास्ट ये वन वीक पहले, अभी एक आपका टू सिक्स ज़ीरो एट ज़ीरो के से प्रीवियस वर्जन में बग वो न्यू फीचर आया था, वो वीडियो भी मेरे आपको चैनल में मिल जाएगी। उसमें मैंने सब टोटल बताया हुआ उसमें क्या new features हैं, क्या Bugs थे जो फिक्स हुए हैं। और इस वीडियो में आपको सारे Bugs मैंने बता दिए। एक Bugs इसमें एक दो Bugs और थे आ, फिक्स update का, जो कि हम update तो हो जा रहे थे, बट update होने के बाद में क्या था कि ऑटोमेटिकली आप एक टाइमर लगाते थे पाँच मिनट का, या फिर आपका वर्क फिनिश हो जाए तो ऑटोमेटिकली आपका सिस्टम रिस्टार्ट हो जाए और आपका update फिनिश फिनिश हो जाए, बट ऐसा नहीं हो रहा था। बट इस update में आपका ये भी फिक्स हो गया है। आ, बस आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि ऐसी और भी वीडियोस मेरे चैनल पे आती रहती हैं। Okay, thank you.